Hello guys, Arnab goswami को लेकर एक बहुत ही बड़ी और हैरान कर देने वाली न्यूज़ जो है इस टाइम सामने आ रही है। जैसा गाइज आप सबको पता है कि arnab goswami ने जिस टाइम से sushant singh rajput केस को उठाया है, साथ में ही महाराष्ट्र गवर्नमेंट के खिलाफ में जिस टाइम से arnab goswami ने काफ़ी कुछ बोलना स्टार्ट किया बीजे बीजेपी को सपोर्ट करते हुए, उस टाइम से arnab goswami के ऊपर काफ़ी बड़ी बड़ी मुसीबतें जो है वो सामने आ रही हैं। गाइज अभी अभी एक बड़ी अपडेट आ रही है और इसमें जो बताया जा रहा है कि arnab goswami को किसी भी हद में तक जाना पड़ सकता है और उनको जो है आज के आज ही जेल भी जाना पड़ सकता है। गाइज क्या हुआ है वो सारी अपडेट मैं इस वीडियो में आपको बताता हूँ। गाइज अगर आपको याद होगा तो 2020 में, सितंबर 2020 में arnab goswami ने एक लाइव डिबेट किया था और उस लाइव डिबेट में arnab goswami ने काफ़ी बैड लैंग्वेज यूज की थी एनसीपी के हेड जो हैं शरद पवार और साथ में ही महाराष्ट्र महाराष्ट्र के जो सीएम हैं uddhav thackeray, इन दो के दोनों लोगों के खिलाफ जो है arnab goswami ने कुछ बैड लैंग्वेज यूज की गई की थी। और ये जो आरोप लगाया गया है और ये जो कंप्लेन दर्ज कराया गया था ये महाराष्ट्र के ही एक मिनिस्टर द्वारा कराया गया था और उस मिनिस्टर का नाम है और उस मिनिस्टर का नाम है प्रताप सरनाइक। प्रताप सरनाइक ने 2020 में एक केस दर्ज करवाया था arnab goswami के ऊपर और उस केस में उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया था कि arnab goswami ने सीएम uddhav thackeray और एनसीपी के हेड जो हैं शरद पवार, उन दो के दोनों लोगों के ऊपर जो है बैड लैंग्वेज यूज़ किया है और इनके ऊपर जो है कार्रवाई होनी चाहिए। तो गाइज इन सब चीज़ों को देखते हुए अभी एक सम्मन भेजा गया है arnab goswami को, को और साथ में ही उसमें बोला गया है कि एनी how वो जो है आज शाम को पाँच बजे तक मुंबई में पहुँचें और वो इस चीज़ का जवाब दें जो कि मुंबई पुलिस और मुंबई गवर्नमेंट उनसे मांगना चाह रही है। अगर वो नहीं करते तो उनके खिलाफ जो है बड़ी कार्रवाई की जाएगी। ऐसा इसलिए बोला जा रहा है गाइज क्योंकि इससे पहले भी arnab goswami को दो बार इससे रिलेटेड लेटर सम्मन भेजा जा चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी arnab goswami ने इस पर कोई भी रिप्लाई नहीं दिया है। तो अभी ये जो है लास्ट और फाइनल सम्मन भेजा गया है, अगर वो नहीं आते तो उनके खिलाफ या उनके चैनल के खिलाफ खुद ही कार्रवाई कर दी जाएगी, ऐसी जो है अपडेट आ रही है। और ये काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है क्योंकि arnab goswami को काफ़ी ज़्यादा टाइम से परेशान किया जा रहा है। तो गाइज आपका क्या ओपिनियन है इसमें, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और साथ में ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।